बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मेरे प्यारे प्यारे व्यूवर्स को मेरा प्यार भरा सलाम। मेरे नए आने वाले सब्सक्राइबर को वेलकम है, मेरे पुराने सब्सक्राइबर को तो वेलकम ही वेलकम है। आज मैं आपके साथ स्ट्रॉबेरी डेकोरेशन केक की रेसिपी शेयर कर रही हूँ। मेरी बेटी की बर्थडे के लिए मैंने बनाया था strawberrycake. आप लोग मेरी बेटी के लिए दुआ करें, अल्लाह ताला सबकी बेटियों के नसीब बहुत अच्छे करें, आमीन। तो मेरे चैनल पे नए हैं तो चैनल को करें सब्सक्राइब। रेसिपी पसंद आती है तो लाइक और शेयर ज़रूर कर दें। strawberrycake बना डेकोरेशन के लिए जो एक चीज़ें चाहिए थी, ये मैंने एक डीप बनाई थी चॉकलेट की, तो मैंने कुकिंग चॉकलेट व्हिपिंग क्रीम को मेल्ट करके बनाई थी और इस कुछ स्ट्रॉबेरियाँ ली हैं। स्ट्रॉबेरीज़ को मैंने धो के साफ़ करके टूथपिक में लगा लिया था और इसको मैं कोट कर रही हूँ चॉकलेट को। कोट करके मैं लगा के रखूँगी इसको कुछ देर के लिए फ्रिज के अंदर, ताकि ये स्ट्रॉबेरी के ऊपर सेट हो जाए। तो सारी ही स्ट्रॉबेरीज़ को मैं इस तरह से चॉकलेट में कोट करके ठंडा होने के लिए रख दूँगी फ्रिज में, ताकि ये स्ट्रॉबेरी के ऊपर कोट हो जाए। ये देखें ठंडी होकर आ गई थी स्ट्रॉबेरीज़ की चॉकलेट सेट हो गई थी। अब इसके ऊपर मैं वाइट चॉकलेट की इस तरह से डिज़ाइन बना रही हूँ इसके ऊपर, ताकि ये देखने में अच्छी लगे और खाने में तो होती ही स्ट्रॉबेरी मज़े की हैं। इनको मैं रख दिया है फ्रिज के अंदर सेट होने के लिए। अब इस तरह से मैं एक कप ले रही हूँ क्रीम, एक बॉल के अंदर मैंने डाली है एक कप व्हिपिंग क्रीम भर के, और इसको मैं बीटर की मदद से कर रही हूँ इतना बीट कि ये फल्फी हो जाए, इसके अंदर एयर आ जाए, तो ये एक बॉल भर के बन जाएगी क्रीम हमारी। अच्छी तरह से क्रीम को मेल्ट कर व्हिप करते रहना है। इसके अंदर मैं जो इंग्रेडिएंट्स शामिल कर रही हूँ, मैं बना रही हूँ पिंक कलर का केक, तो इसमें मैं डाल रही हूँ रेड फूड कलर। आधा टेबल स्पून जितना मैंने इसमें रेड फूड कलर डाला है। दो टेबल स्पून भर के मैं इसमें ऐड कर रही हूँ स्ट्रॉबेरी जैम। स्ट्रॉबेरी जैम मिचेल्स का या कोई भी ब्रांड का आप ले सकती हैं। इस तरह से जैम डालने से क्रीम का टेस्ट और मज़ा बहुत अच्छा बन जाता है। ज़रूर आप लोग रेसिपी को ट्राई करना। तो इस तरह से मैंने इसको जैम और फूड कलर डालने के बाद अच्छी तरह से बीटर से मिक्स करूँगी। और इसको मुझे चाहिए था बेबी कलर पिंक वाला, जो अच्छा लगता है गर्ल्स को, तो पिंक कलर बहुत ही अच्छा लगता है, इसलिए मैंने पिंक कलर की चॉइस की थी। अच्छी तरह से मिक्स कर लूँगी इसको भी। क्रीम हमारी जो है अच्छी तरह से मिक्स हो जाए, मिक्स हो जाए। स्पंज केक बनाने के लिए जो मैंने रेसिपी आपके लिए शेयर की थी, आप लोग उस sponge cake, basic sponge cake की रेसिपी मैंने अपने चैनल पे शेयर की हुई है। डिस्क्रिप्शन में मैं लिंक भी दे दूँगी, आप लोग देख सकते हैं। तो ये मैंने स्पंज बनाया था केक का, चॉकलेट स्पंज केक, उसको मैंने तीन लेयर में काट लिया था। इसके ऊपर मैं डाल रही हूँ व्हिपिंग क्रीम और इसके ऊपर मैंने कुछ स्ट्रॉबेरीज़ को बारीक बारीक काट लिया था, इस तरह से स्लाइस कर लिए थे स्ट्रॉबेरीज़ के, और इसके ऊपर मैं सेट करके रख रही हूँ स्ट्रॉबेरीज़। इसके ऊपर मैं दूसरी लेयर लगा रही हूँ केक की।
मेरी रेसिपी से आप लोग केक बनाएंगे तो बहुत ही अच्छा और सॉफ्ट बनेगा। ज़रूर आप लोग फॉलो करना रेसिपी को और मुझे कमेंट्स में बताना। अब मैं इसके ऊपर दूध के साथ इसको मैं कर रही हूँ सोक। केक को सोक करना ज़रूर अच्छा होता है, इससे टेस्ट अच्छा हो जाता है केक का। दूध से सोक करने के बाद मैं इसमें दोबारा क्रीम ऐड कर रही हूँ, दूसरी लेयर लगा रही हूँ क्रीम की। इसकी आप क्रीम ज़्यादा लगाएं या कम, ये आपकी चॉइस के ऊपर है। अगर आपको क्रीम कम पसंद है तो कम ही इसमें ऐड करना। अच्छी तरह से क्रीम सब तरफ लगाने के बाद इसके ऊपर मैं दोबारा स्ट्रॉबेरीज़ की लगाऊंगी स्लाइस में। दूसरी लेयर के ऊपर भी स्ट्रॉबेरीज़ को हम सेट कर देंगे इस तरह से। स्ट्रॉबेरी सेट करने के बाद तीसरी लेयर लगाऊंगी केक की मैं। तीन लेयर में मैंने ये केक काटा के रखा था, इसके ऊपर उसको भी दूध से हम सोक कर लेंगे सारा। मैं मिल्क पैक दूध से सोक कर रही हूँ, आप चाहें तो किसी भी ब्रांड के दूध या घर में बने घर के दूध से जो डेयरी का दूध होता है उससे भी सोक कर सकती हैं। और सारे ही केक को मैं कर दूँगी क्रीम से कवर। तो देखें इस तरह से। और ये मैंने चॉकलेट जो गनाश बना के रखी थी, जो मैंने स्ट्रॉबेरीज़ के ऊपर भी कोट की थी, अब मैं केक के ऊपर भी चॉकलेट गनाश कोट करने के बाद क्रीम से डिज़ाइन बना रही हूँ। आज मैं बगैर न्यूज़ल के बना रही हूँ ताकि आप लोग भी बना सकें। तो देखिए इस तरह से मैंने और जो स्ट्रॉबेरीज़ की मैंने करी थी डेकोरेशन, तो वो भी इसके ऊपर मैं इस तरह से सेट कर दूँगी और टूथपिक को सारे को रिमूव कर दूँगी। तो मज़ेदार सा birthday cake बन के तैयार हो रहा है। आप लोग ज़रूर रेसिपी को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और मेरे बेल आइकन को क्लिक कर लें। सारी ही स्ट्रॉबेरीज़ को मैं इसके ऊपर सेट कर रही हूँ। तो देखें कितना खूबसूरत strawberrycake बन के तैयार हो रहा है। फिर लौट कर आऊँगी मज़ेदार और नई रेसिपी के साथ। अल्लाह हाफिज़।